दोस्तों, हमारे YouTube channel Shivam tutorial में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर किसी इंजीनियरिंग कॉलेज या मेडिकल कॉलेज, पॉलिटेक्निक कॉलेज, ये सब में आप एडमिशन ले लेते हो तो वहाँ से आपका एडमिशन जो कैंसिल होता है वो कैसे होता है, आपको डॉक्यूमेंट्स कैसे रिटर्न होते हैं। तो दोस्तों, आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले सही समय पे मिलता रहे। दोस्तों, तो आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारे पास यूट्यूब पे दो कमेंट्स आए जिसमें एक बताया गया कि एडमिशन के सम लेने के बाद अगर टीसी लेना हो अच्छे कॉलेज में हो जाने के लिए तो हम क्या इजीली मिल जाएगा हमें। उसके बाद में आया कि प्लीज़ भैया इस पर एक वीडियो बना दीजिए, मेरे बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज हैं। तो दोस्तों, आपको इसी के रिगार्डिंग एक वीडियो है जिस पे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद में मेरे पास एक और डाउट्स आया जिसमें आपको पूछा गया, भैया अगर मान लो हम एडमिशन ले लेते हैं भी अभी बिहार इंजीनियरिंग में और आगे हम तैयारी करते हैं तो इससे अच्छा कॉलेज हमें मिलता है तो हम वहाँ जाना चाहें तो हमें टीसी लेने में बहुत प्रॉब्लम होगी या पैसे देने होंगे, तो बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हैं भैया। तो दोस्तों, आपको बता दें कि ये जिसने भी एक कमेंट किया है वो उनका फ्यूचर बहुत अच्छा होने वाला है। इनका जो गोल है वो अब भी सम, आप समझ रहे होंगे। वो चाहते हैं कि अभी हम इंजीनियरिंग में एडमिशन ले लें और यहाँ से हम फिर से जेईई मेंस वो चाहते हैं कि हम करें और आगे अगर कहीं सिलेक्शन हो जाता है तो हम अपने कॉलेज को छोड़कर और वहाँ एडमिशन ले लें।
इनको करना है।
तो दोस्तों, अब बात है कि क्या एडमिशन लेना और एडमिशन कैंसिल कराना इतना आसान होता है। तो दोस्तों, इससे आपको मैं डिटेल्स बताने वाला हूं, तो आप वीडियो पे बने रहें। दोस्तों, आपको बता दें कि आपको भी कोई डाउट्स हैं तो ऐसे ही डाउट्स जैसे अभी मैंने बताया तो आप भी हमें गूगल फॉर्म के थ्रू जारी कर सकते हैं। और दोस्तों, हमें अपने आप फीडबैक दे सकते हैं। मैं अपना जो गूगल फॉर्म का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप चेक कर सकते हैं। और, और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, व्हाट्सएप मेरा हैंग हो गया था तो मैंने व्हाट्सएप ग्रुप को डिलीट कर दिया है। फिर बहुत सारे स्टूडेंट टेलीग्राम को ज्वाइन हैं और आप भी चाहते हैं तो आप वहां ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम अपने टॉपिक पे आते हैं। आपको बात होता है कि क्या एडमिशन कराना इतना कैंसिल हो, आसान होता है। तो दोस्तों, एडमिशन कैंसिल कराने की जो बात है वो जैसे ही आप एडमिशन एनआईटी या आईआईटी में लेते हो तो वहाँ काउंसलिंग के समय अगर आप कैंसिल करवा लेते हो तो वहाँ पे आपको कुछ पैसे कट कर आपको रिफंड मिल जाते हैं। अब बात है कि हम कुछ दिन पढ़ लिए कॉलेज में, मेरा लगभग एक साल होने वाला है, तो क्या हम कैंसिल करवा सकते?
दोस्तों।
Admission Cancel हो जाता है, लेकिन इसके लिए बहुत सारे प्रोसेस है, प्रोटोकॉल है, वो आपको फॉलो करने पड़ते हैं। तो देखते हैं हम किस तरह से अपना Admission Cancel करवा सकते हैं। दोस्तों, Admission Cancellation का जो प्रक्रिया है वो आप जिस कॉलेज में भी आप एडमिशन ले रहे हैं, चाहे वो मेडिकल हो, इंजीनियरिंग हो, पॉलिटेक्निक हो, तो वहाँ सबसे पहले आपको अपनी एचओडी और जो एकेडमिक डीन या प्रिंसिपल होते हैं उनसे आपको इस रिगार्डिंग बात करना होगा कि सर मुझे Admission Cancel करवाना है क्योंकि मुझे कहीं अलग दूसरे जगह दूसरे कॉलेज में एडमिशन लेना है। तो दोस्तों, वहाँ जब आप बात करोगे तो आपको वो बोलेंगे कि आप एक एप्लीकेशन लिख लीजिए या फिर आप जो Admission Cancellation का जो फॉर्म है वो फिलअप कीजिए। तो दोस्तों, ये काम आप करते हैं तो आप कैंसिलेशन का बहुत सारे कॉलेज में फॉर्म मिलता है, तो वो फॉर्म आपको लगभग एक हज़ार रुपये चार्ज करेंगे या पाँच सौ रुपये चार्ज करेंगे, तब आपको मिलेगा। और बहुत सारे कॉलेज में जो सिंपली बोलते हैं कि आप ब्लैंक पेज पे लिख कर अपना सिग्नेचर कर आप मुझे सबमिट कर दीजिए। तो दोस्तों, जो भी हो आपको ये काम करना होगा। उसके बाद में आपको एचओडी से फॉरवर्ड करवाना होगा, वहाँ पे एचओडी अपना साइन मुहर करेंगे और उसके बाद में ये प्रिंसिपल ऑफिस में जाएगा और वहाँ पे अगर ये वेरीफाई हो जाता है तो आपका Admission Cancel हो सकता है और हो जाएगा दोस्तों, अगर आप कराना चाहें तो। दोस्तों, उसके बाद में अब बात उठती है कि क्या हमें अप्लीकेशन के साथ सिंपली एप्लीकेशन देना है, तो नहीं। आपको अप्लीकेशन के समय अगर आपका कॉलेज में रजिस्ट्रेशन हो गया है तो रजिस्ट्रेशन का स्लिप देना होगा, उसके बाद पेमेंट का रिसिप्ट देना होगा, आईडी कार्ड देना होगा, उसके बाद बैंक अकाउंट का डिटेल्स देना होगा। क्योंकि दोस्तों, अगर फ़ी रिफंडेबल फ़ी की बात होती है तो बहुत सारे पॉलिटेक्निक कॉलेज में रिफंडेबल फ़ी होते हैं, वो एडमिशन के टाइम जमा हो जाते हैं, तो वो सब शायद आपको रिफंड मिल सकता है। तो आप बैंक अकाउंट भी आपको वहाँ देना होगा। तो ये सारे डाक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने होंगे और उसे अपने एचओडी से फॉरवर्ड करवाना होगा, फिर अपने प्रिंसिपल से फॉरवर्ड करवाना होगा और तब आपको वहाँ पे मिल जाएगा और Admission Cancel हो जाएगा। दोस्तों, उसके बाद में अब बात उठती है कि हमें डाक्यूमेंट्स कैसे वापस मिलेगा। तो दोस्तों, डाक्यूमेंट्स से रिलेटेड भी आपको इसी तरह का एक काम करना होगा। वहाँ फिर से आप एक को एप्लीकेशन देना होगा, फिर से वेरीफाई करवाना होगा और जब ये प्रिंसिपल के पास जाएगा तो प्रिंसिपल आपको उस पर साइन मोहर करके दे देंगे। दोस्तों, अगर आपका डाक्यूमेंट्स जो कॉलेज में जमा है तो दोस्तों कॉलेज में जो जमा डाक्यूमेंट्स होता है वो सीएलसी होता है, माइग्रेशन होता है और कैरेक्टर होता है। यही तीन डाक्यूमेंट्स आपको कॉलेज में जमा होता है और यही तीन की ज़रूरत आप जब कहीं दूसरे कॉलेज में एडमिशन लेते हो वहाँ पे होता है। बाकी मार्कशीट और जो होता है वो रिटर्न हो जाता है और जाति या निवास है वो सब भी आपको कहीं न्यू बन जाएगा, लेकिन ये तीनों डाक्यूमेंट्स आपको रखना होगा एडमिशन के लिए। तो दोस्तों, अगर ये सारे डाक्यूमेंट्स कॉलेज में रह जाते हैं तो आपको कॉलेज के थ्रू ही कोई क्लर्क होगा, वो आपको रजिस्ट्रार होगा, वो आपको दे देगा। लेकिन दोस्तों, अगर ये डाक्यूमेंट्स आपको चले जाते हैं यूनिवर्सिटी में, जैसे आपने किसी बीएससी में एडमिशन लिया है और वहाँ का जो यूनिवर्सिटी है वो पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी है, तो आपको ये डॉक्यूमेंट्स पाटलिपुत-, पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी से मिलने वाला है। उसी तरह से अगर आपका इंजीनियरिंग में एडमिशन बिहार के कॉलेज में लेते हैं तो आपको ए के यू जो हेड ऑफिस है वहाँ पे आपके सारे डाक्यूमेंट्स प्रिंसिपल के थ्रू जो आपका एप्लीकेशन फॉरवर्ड होता है उसे लेकर आपको ए के यू पटना जाना होगा और वहीं पे आपको डेढ़ से दो हज़ार रुपये चार्ज किया जाएगा और उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट्स है वो पूरी तरह से रिटर्न होंगे।
जो चले जाते हैं।
दोस्तों, Admission Cancel करवाना इतना आसान प्रोसेस नहीं होता है। आप छोटे से कॉलेज में जाते होगे तो वहाँ आपको बहुत सारे परेशानियाँ झेलनी पड़ती होगी। तो यहाँ भी होता है, आपको ऐसा नहीं है आपको तीन बार चार बार जाना होगा तब जाकर आपका पूरा काम पूरा ओके होगा। दोस्तों, तो बहुत ज़्यादा परेशानी होती है Admission Cancel करवाने में और डॉक्यूमेंट्स रिसीव करने में। तो ये सारी जो जानकारी थी वो आपको मिली। दोस्तों, उसके बाद अब सवाल उठता है कि हम बीएससी में एडमिशन ले लिए हैं, क्या करें। बहुत सारे स्टूडेंट वेट कर रहे थे एडमिशन के लिए इंजीनियरिंग में, लेकिन वो बीएससी में एडमिशन ले लिए। उनका अभी तक ये भी कॉन्फिडेंस नहीं है अपने आप पर कि हम, हमें करना क्या है, हमें इंजीनियरिंग करना है या फिर बीएससी करना है, कोई एक रास्ता अभी तक नहीं चूज किए हैं, तो वो एडमिशन ले लिए। दोस्तों, तो अगर आपका डॉक्यूमेंट्स इजीली मिल जाता है तब तो आप कॉलेज से ले लीजिए, नहीं मिलता है तो आप पैसे देकर लीजिए, तो आपको लेना ही होगा, नहीं लेते हैं तो आपका इंजीनियरिंग में एडमिशन नहीं हो पाएगा। सीएलसी, माइग्रेशन और कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको हर हाल में चाहिए, या यहाँ से नहीं मिलता है तो आप यूनिवर्सिटी से लीजिए या फिर बोर्ड ऑफिस से लीजिए, आपको कहीं से लेना है लेकिन डॉक्यूमेंट्स आपको हर हाल में चाहिए। ये तीन डॉक्यूमेंट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, नहीं होंगे तो आपको एडमिशन नहीं होगा। तो ये भी क्लियर हो गया होगा, आई थिंक बहुत सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। Thank you.